बहकी सभी जुबा हैं, हम हैं हजारों में अब की कमे जरा है, हर चीज खास है अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है अब है जो है वो समा है, तुम रह सके आसी जीत बचा है जिंदगी ऐसी जीत बचा है जिंदगी है तो दोस्तों आज का ब्लोग स्टार्ट करते हैं और कुछ नहीं सुरुवात करते हैं तो दोस्तों आज मैं आरका हूँ हरी की पौड़ी हरिद्वार में और आज मैं आपको दिखाऊंगा यहां का व्यू और दोस्तों आईए कभी हरी की पौड़ी हरिद्वार में तो गाइस अभी हम कहुंच गए हारी की पॉड़ी हरिद्वार में और यहां पिल रदालो लोग कोई आ रहे हैं तो कोई जा रहे हैं और यहां पीड भरी जिन्दिगी में तो अब यहां सर्दालों के हजारों सर्दालों आपको मिलेंगे अजय गंगा मा अजय गंगा मा अजय गंगा मा अजय गंगा मा तो दोस्तों अभी हम आरके हैं हरी की पॉड़ी हरिद्वार में और यहां सर्दालों लोग इशनान कर रहे हैं और आपको मैं अभी यहां का ब्यू दिखाऊंगा काफी अच्छा है और यहां सुकून भरी जिन्दिगी में मा गंगा में इसनान करने आते हैं रोज तो गाइज जैसे के आप देख रहे हैं सामने पर भाईया बाल्टी की मदद से और सीसे की मदद से मा गंगा की सफाई कर रहे हैं जिसमें कि कुछ सिक्के और सोना चांदी जो भी मा गंगा में जा रहे हैं सबसे पहले तो हम नहाने जाएंगे मा गंगा में और उसके बाद मंदिर में जाएंगे वह इस साइट चलें इसको हम तो गाइज सबसे पहले नहाते हैं फिर उसके बाद मंदिर में जाएंगे पुजा-फुजा करेंगे फिर आपको आगे ब्लोग में मां गंगा में डुपकी लगाएंगे और कहते हैं कि मां गंगा में डुपकी लगाने से आपके सारे पाफ दूल जाते हैं वैसे तो आपको दिखाता हूं उसके बाद मैं आपको ब्लोग में तो गाइज जैसे कि आप देख रहे होंगे यह मां गंगा में डुपकी लगाते हूए और क्या होता है कि मतलब पानी तो इतना ठंटा है पर मतलब यहां नहाने में जो सुकून है जो मज़ा यहां आता है न तो वह मतलब तुम्हें घर पे नहीं आएगा या कहीं और जगह नहीं आएगा जितना ही हर्द्वार नगरी में आएगा मेरे हिसाब से है कि मां गंगा में इसनाम भी हो गया और थंड बहुत लग रही है पहले तो थंडा है मौसम नहीं दूप निकल रही है और आवाग जारे पाफ दूगे अगर जलती से किस पाफ होए भी होंगे तो गाइए मां गंगा में इसनाम भी हो गया और यहां करीबन हजारों सरदालू डेली मां गंगा में इसनान करने आते हैं और जैसे कि आप देखी रहे होंगे मेरे बैक साइड इतनी भीड है कि कुछ लोग सामने इसनान कर रहे हैं कुछ यहां कर रहे हैं तो गाइज मेरे दो मेरा दोस्तना अभी जाए-जाए ले रहा है कि इतना गहरा कहां से है और उसके बाद डूपकी मारेगा बोला कि मैं पार कर दूंगा तो थोड़ा चलते हैं मंधिर में और उसके बाद कि फिर थोड़ा गूमेंगे फिर उसके बाद कि मांगा से गंगाजल ले लेते हैं या उसके बाद साफ है और चाहिए ले ज़ी आपकार करें हैं अब आप में जाल ले ले अपने कर्के लिए पक्साव में ले हैं आप कि आर्थी शीवा भूख्रशा विजोत में क्या बेखताना दिया तो दो तो करें कोई पान को करें कि नग्राइब भूलो गंगा माता सरधा प्रेंटे सोगादा सभीकार करना जंगे दियुग पूजा भी हो गई और सामकी पाती बज़ गी तो अब चलते हैं थोड़ा घर चलते हैं फिर उसके बाद घर चलते हैं तो दोस्तो हरी की पॉड़ी का नाम कैसे पड़ा तो एक राजा थे जो की तपस्या कन्ये अपने घरवार छोड़के पहार पर आये थे तो रोज मां गंगा में इसनान करते हैं आते थे तो उसके बाद बीच में उनके भाई तो अपने भाई की याद में उनोंने विक्रामाजित्या में जिस रास्ते से उनके भाई आते थे उस रास्ते में पॉड़ियां बना दी मतलब सीड़ियां का निर्म तो गाइज यह रहा हरी के पोड़ी और इसी की ठीक ऊपर मामंसा देवी मंदिर आपको मैं जूम करके दिखाऊंगा हलका पूरा तो दिखाई नहीं देगा यह है मामंसा देवी का मंदिर तो महां गंगा मैं इसनान करके ना पूरा सरी मतलब पूरी बॉड़ी इतनी हलकी हो चुकी है क्या बता है और ठंड मतलब इतनी ठंड लग रही थी तो गाईज आप सभी को मैं बताना चाहता हूं कि हर द्वार में मुझे यह चीज बहुत बढ़िया लगी कि यहां बस स्टेंड भी यहीं पे है और ठीक उसके अपोजिट में आपको रेलवे स्टेशन मिलेगा मतलब अच्छी लगी होप अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आये तो लाइक करना कमेंट करना और सब्सक्राइब करना आप यूटूब चैनल